एक छोटे से शहर में सबिता नाम की एक बहुत ही मोटी औरत रहती थी कुछ दिनों पहले ही उसके पती की मौत हुई थी वो इतनी मोटी थी कि वो साफ सफाई का भी काम ठीक से नहीं कर पाती थी जिसकी वज़े से उसे कोई अपने यहां काम पर रखना पसद नहीं करता था काम ना मिलने की वज़े से वो परिशान हो जाती है हे भगवान मैं इतनी मोटी क्यों हूँ जिसकी वज़े से कोई भी मुझे अपने यहां काम पर रखने के लिए भी राजी नहीं है अब तो मेरे पास बस ये थोड़े से ही पैसे बचे हैं, इन पैसों में तो घर का राशन भी ठीक से नहीं आ पाएगा, नहीं, मुझे कुछ न कुछ तो करना होगा, ऐसे मैं कब तक हाथ पर हाथ धर कर बैठी रहोंगी, ये भगवान काश में मोटी ना होती, कम से कम मुझे आज ये दिन तो ना देखना पड़ता, ये सब सोचते हुए वो रोती जा रही थी और बार बार अपने आपको कोस रही थी, वो पूरी रात बस यही सोच रही थी, कि ऐसा कौन सा काम है जो मोटे होने के बावजूद भी वो कर सकती है, तब ही अचानक से उसके दिमाग में खयाल आता है, हाँ, हाँ, ये सही है, मैं ये काम आसानी से कर सकती हूँ, मुझे इसमें कोई परिशानी भी नहीं होगी, और फिर वो आराम से सो जाती है, और फिर अगली सुबह, जैसे ही सुबह होती है, सबिता बाजार से बर्गर बनाने का सामान लाती है, और बर्गर ब ये बर्गर कुछ ज्यादधा ही मोटा नहीं है, बला बर्गर भी कोई ऐसा होता है क्या, खुद तो है मोटी, बर्गर भी अपने जैसा मोटा बेस्वाद बना रखा है, मोटी कहीं कि बर्गर खिलाकर सारा मोह खराब कर दिया, बला बर्गर भी कोई इतना मोटा बनाता है और बेस्वाद है और वो एक भयानक चुडैल बन जाती है चुडैल पूरी रात अपनी लाश को देखते हुए रो रही थी और उन सभी से बदला लेने का सोच रही थी और फिर जैसे ही सुबह होती है चुडैल अपना भेश बदलती है लेकिन रहती है मोटी ही और चौराहे पर जाकर बर्गर बेचने लगती है बर्गर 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 जल्दी आओ जल्दी आओ जल्दी आओ नहीं तो सारे बर्गर खत्म हो जाएंगे जो पहले आएगा उसे एक burger के साथ एक burger free मिलेगा उस चुडेल की आवाज को सुनकर उसके ठेले पर भीड़ जमा हो जाती है ठीक है मैं उसी को एक burger free दूँगी जो पहले आया था फिर वो चुडेल उसकी आँखे बचा कर burger पर जादू करकर उसे खाने के लिए देती है ये लो भाईया आपका burger और ये free वाला burger भी और फिर burger खाते ही वो आदमे उस चुडेल से कहता है सही मैं burger खाकर तो मज़ा ही आ गया चुडेल मनी मन खुश होती है ये औरत इतनी मोटी होने के बावजूद भी इतनी जल्दी और इतना बढ़िया बर्गर कैसे बना लेती है चुडेल सभी लोगों को burger पर जादु करके खिला रही थी जिससे उसके बनाए हुए burger सभी को खूब स्वादिश लग रहे थे और सभी लोग उसके burger स्वाद लेकर खा रहे थे और किसी को उसपर शक भी नहीं हो रहा था जिससे उस चुडैल के सभी बर्गर खत्म हो जाते हैं और वो मनी मन बड़ी खुश भी हो रही थी वाह चलो अच्छा है सभी को मेरे बनाए हुए बर्गर पसंद आ रहे है और किसी को मुझे पर शक भी नहीं हुआ लेकिन जब ये लोग अपने घर पहुचेंगे तब उन्हें पता चलेगा कि उनके साथ क्या हो गया और बोलो मुझे मोटी ये क्या कर वो चुडैल बड़ी जोर से हसने लगती है और फिर जैसे ही रात होती है वो फिर से चुडैल बन जाती है और उधर जब सभी लोग सो रहे थे जिन्नोंने उस चुडैल के बर्गर खाये थे वो सभी उसी की तरह मोटे हो जाते हैं और इधर चुडैल मनी मन खुश हो रही थी अब आएगा मजा मुझे मोटा कहा था ना जब खुद मोटे होंगे तब पता चलेगा कि कैसा लगता है जब कोई उने मोटा कहता है और फिर जैसे ही सुबह होती है उन सभी की पतनिया जब उन्हें उठाने के लिए आती है तो अपने पतियों को मोटा देखकर उनकी चीक निकल जाती है और चीक की आवाज सुनकर वो सभी जाग जाते हैं और वो सबी अपनी पत्मियों से कहते हैं अरे क्या हुआ इतनी जोर-जोर से सुबा-सुबा क्यों चिला रही हो अच्छा मैं चिला रही हूँ जब तुम भी अपने आपको देखोगे तो आप भी ऐसे ही चिलाओगे फिर उस औरत का पती जैसे ही अपने आपको देखता है तो उसकी भी चीक निकल जाती है मैं रात को तो अच्छे से सोया था फिर अचानक से रात ही रात में मोटा कैसे हो गया उधर बाकी के लोग भी जब अपने आपको देखते हैं तो वो भी अपने आपको मोटा पाकर घबरा जाते हैं किसी को भी कुछ समझ नहीं आ रहा था आखिर उनके साथ ये सब कैसे हुआ वो मोटे कैसे हो गए और फिर अगली सुबा वो चुडेल फिर से औरत का रूप ले लेती है और भयानक हंसी हसने लगती है अब चला जाए बर्गर बेचने बर्गर बेचूंगी तभी तो सबी लोग मेरा बर्गर खाएंगे और मोटे हो जाएंगे मेरी तरह फिर वो और जादा जोर से हसने लगती है और बर्गर बेचने के लिए निकल जाती है और चौराही पर जाकर अपना ठेला खड़ा करके बर्गर बेचने लगती है जल्दी आओ, बर्गर खाओ, सेहत बनाओ जो पहले आएगा उसे एक बर्गर के साथ एक फ्री मिलेगा उस चुडेल के ठेले पर देखते ही देखते कुछी देर में भीर जमा हो जाती है और सभी लोग उस चुडेल से बर्गर खाने के लिए मांगते है मैं पहले आया हूँ, मुझे बर्गर फ्री मिलेगा नहीं नहीं मैं पहले आया हूँ पहले मुझे बर्गर फ्री मिलेगा चुडेल उन सभी आदमियों की बाते सुनकर मनी मन खुश हो रही थी अब इन्हें क्या पता कि मेरे बर्गर खाते ही रात में इनके साथ क्या होगा खूप खाओ मेरा बर्गर तबि तो मोटे और मोटे होते जाओगे तबि सभी आदमि चुडेल से बर्गर खाने के लिए मांग रहे थे और चुडेल सभी को बर्गर पर जादू करके उन्हें खिला रही थी और सभी लोग उसका बनाय हुआ बर्गर स्वाद ले लेकर खा रहे थे और फिर जैसे ही रात होती है वो सभी आदमी मोटे हो जाते हैं जिन्होंने उस चुडैल के बर्गर खाये थे उधर चुडैल उन्हें मोटा होता दे एक बड़ी खुश हो रही थी सभ के सभ मोटे होंगे मेरी तरह मुझे मोटा कहा था न अब पता चलेगा सभ को कि मोटा होना क्या होता है और फिर जैसे ही सुबह होती है वो सभी आदमी जब अपने आपको मोटा पाते हैं तो बुरी तरह घबरा जाते हैं और फिर वो सबी एक जगा इकठे होकर आपस में बाते करने लगते हैं। मेरी वाली ने तो मुझे खाना पीना तक देना बंद कर दिया है। पुझारी जी अब आप ही हमारी मदद कर सकते हैं और उस चुडैल से बचा सकते हैं। पर हम उसे खिलाएंगे कैसे। ये मेरा काम नहीं है। मैंने अपना काम कर दिया है अब तुम लोग अपना काम करो। पिर वो सभी आदमी उस चुडैल के पास जाते हैं और उससे बर्गर खाने के लिए मांगते हैं। और जैसे ही चुडैल उन्हें बर्गर खाने के लिए देती हैं। वो आदमी जल्दी से उसके उपर भभूत शड़क देता है। जिससे उसका शरीर जलने लगता है और वो अपने असली चुडैल रूप में आ जाती है। दोखा! तुमने मेरे साथ दोखा किया! मैं अब तुम लोगों को नहीं चोड़ूँगी! और फिर जैसे ही चुडैल उन्हें सभी आदमियों की तरफ उन्हें मारने के लिए बढ़ती हैं, तो उसका पूरा शरीर जलकर राख हो जाता है। और उसके मरते ही वो सभी आदमी पहले जैसे हो जाते हैं।